कई बार आपके मन में ऐसा आता होगा कि ये सही है कि गलत है, ये समझ में नहीं आ रहा है। या आप हर बार देखते होंगे आपके लाइफ में एक मोड़ आता होगा जहाँ पर आपको एक डिसीजन लेना पड़ता है कि ये सही जा रहा है कि ये गलत जा रहा है, चाहे वो रिलेशनशिप्स में, चाहे वो बिजनेस में, चाहे पढ़ाई में, चाहे शेयर बाजार में, हर एस्पेक्ट में मल्टीपल डिसीजन मेकिंग के पॉइंट्स आते हैं जहाँ आपको डिसाइड करना पड़ता है कि ये सही है कि ये गलत है। शेयर बाजार में भी ना सही गलत का क्लासिफिकेशन अगर हमको पता हो तो ये पूरा जर्नी शेयर बाजार का बहुत सुखद हो सकता है। तो आज मैं थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक पे बात करूँगा कि कैसे हर मौके पे शेयर बाजार के आपको सही गलत दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए। मैंने एक छोटा सा प्रेजेंटेशन बनाया हल्का सा, ताकि मेरा पूरा डिस्कशन में स्ट्रक्चर कर पाऊँ आपके साथ में। तो चलिए पीपीटी सामने और मैं आपके सामने हूँ, ठीक है। तो right and wrong in stock market, क्या सही है क्या गलत है, इसका परिभाषा अपने निकालने की कोशिश करते हैं। पहला, जब हम शेयर बाजार से जुड़ते हैं तो सबसे पहला हमारा जुड़ाव जो होता है वो है अकाउंट ओपनिंग, कि किसी न किसी के यहाँ पर हमको अकाउंट खोलना पड़ेगा ताकि वो हमको शेयर बाजार का एक्सेस दे, राइट। उसमें भी सही गलत है। गलत क्या है पहले बताता हूँ। गलत वो है कि कोई भी अगर रजिस्टर्ड इंटरमीडिएरी नहीं है और कोई भी बंदा आके आपको बोलता है कि मेरे यहाँ पर अकाउंट खोल दो और फलाना पैसा मेरे को ट्रांसफ़र कर दो और काम चालू कर दो, मेरा ऐप डाउनलोड कर दो बस काम चालू कर दो, ये गलत है। सही क्या है कि किसी भी इंटरमीडिएरी जिसके साथ आप अकाउंट खोलें या जिसको पैसा भेजें वो सेबी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, और सेबी रजिस्ट्रेशन आप वेरीफाई कर सकते हैं सेबी की वेबसाइट पे जाके। बहुत ज़रूरी है ये। अगर आप वो काम नहीं करेंगे तो पहला ही आपका जो स्टेप है, पहला ही जर्नी अगर प्रॉब्लमेटिक होगा तो आप लॉन्ग टर्म में बड़ा काम उस जर्नी के थ्रू नहीं कर पाएंगे। तो अकाउंट ओपनिंग जो है पहला स्टेज पे पता करिए कि ये सही है कि ये गलत है। दूसरा, किस तरह के लोगों के साथ अकाउंट ओपन करना है, इसका भी सही गलत परिभाषा कि अगर आप बहुत एक्टिव ट्रेड करते हैं, बहुत एक्टिव होना चाहते हैं शेयर बाजार में, तो आप चाहेंगे कि मेरा कम से कम कॉस्ट लगे, बिकॉज मैं नहीं चाहता हूं कि मैंने कमाई का सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट जो है वो ट्रांजैक्शन कॉस्ट में उतार दिया। लेकिन मैं अगर कम ट्रेड करना चाह रहा हूँ, बहुत कम ट्रेड करना चाहता हूँ, तब फिर मैं ऑब्वियसली उसके साथ जुड़ना चाहूँगा जो मुझे और वैल्यू ऐड दे। तो दोनों बहुत अलग अलग चीज़ है। एक है डिस्काउंट ब्रोकर कि जो चाहता है कि आप ज़्यादा ट्रेड करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप ट्रेड करेंगे उसके लिए मार्जिन उतना बेटर बनेगा। और दूसरा है जो नॉन डिस्काउंट ब्रोकर है, जो मॉम एंड पॉप ब्रोकर है, जो लोकल ब्रोकर है, वो चाहता है आप कम से कम ट्रेड करें ताकि आप टिके रहें। तो ये भी ध्यान रखिए कि इसमें सही गलत, डिस्काउंट ब्रोकर सही है, ट्रेडिशनल गलत है, ये मैं नहीं बोलूँगा। मैं ये बोलूँगा कि आपको पता होना चाहिए कि आप शेयर बाजार का जर्नी में क्यों आए हैं अच्छा, आप ऐसे इंडिविजुअल है जो उतना टेक सेवी नहीं है, या आप ऐसे हैं कि जिनको सपोर्ट चाहिए, जिनको बातचीत चाहिए, लेकिन ऐसे भी ब्रोकर्स है जो प्योर टेक ओरिएंटेड ब्रोकर्स है, जहाँ पर सुनवाई नहीं है, जहाँ आप मेल करेंगे तो कोई रिप्लाई नहीं करेगा, वहाँ अकाउंट मत खोलिएगा। अकाउंट वहाँ खोलिए जहाँ आपको सुनवाई है, अगर आप उस तरह का नीड रखते हैं तो। तो डिपेंड करता है आप कौन है, उसके आधार पे आप डिसाइड करेंगे कहाँ अकाउंट खोलना है। तो पहला जर्नी में, पहला स्टेप में ही आपको सही गलत का डिफ्रेंशिएशन हो जाना चाहिए। सेकंड, सीखना, financial education. बिना सीखे क्या हुआ है, किसी भी फील्ड में देख लीजिए, चाहे डॉक्टर, लॉयर या किसी भी प्रोफेशनल फील्ड को आप इवेल्युएट कर लीजिए, बिना सीखे कोई भी आगे नहीं बढ़ पाया। आप चालू कर सकते हैं छोटा अमाउंट से, बट जब तक सीखेंगे नहीं बड़ा के। और सीख मतलब ऐसा नहीं होता है कि आज मैंने सीख लिया, कोर्स कंप्लीट कर लिया, मैं रेडी हो गया, अब बस अब मुझे कभी सीख नहीं चाहिए। नहीं, ये लाइफ टाइम जर्नी है। सीख शेयर बाजार के अंदर में एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके लिए इनफाइनाइट अपॉर्चुनिटी खोल सकती है, लेकिन उसके लिए आपको इनफाइनाइट लर्निंग मोड पे रहना पड़ेगा। जैसे हम लोग हैं, बुक पढ़ते हैं, हम लोग वीडियो देखते हैं अच्छे अच्छे, क्यों? क्योंकि इससे हमको पता है कि अल्टीमेटली हमको स्टेप अप, ये ऐसे चलता है, स्टेप अप, ऐसे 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 स्टेप अप है। तो स्टेप, स्टेप अप जर्नी, जर्नी में आप रहेंगे तभी आप आगे बढ़ पाएंगे, तभी ना सीढ़ी है ना, तब ऊपर जाते हैं क्योंकि हम स्टेप अप जर्नी रहता है। तो एडुकेट होना बहुत जरूरी है। अब एडुकेशन किससे, गलत कौन है कि कोई भी यूट्यूबर का वीडियो देख के उससे सीखना चालू कर दिए, और या कोई भी इंस्टाग्राम का पेज में बस अटैच हो गया और सीखना चालू कर दिए, या कुछ भी सीखना चालू कर, नहीं, हमेशा रेगुलेटेड लोगों के साथ में जुड़िए, क्योंकि जो रेगुलेटेड होते हैं उनको पता होता है कि मैं गलत काम नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरे पीछे लाइबिलिटी है। जैसे एग्जांपल देता हूँ कि मैं हूँ, मेरा सेबी रजिस्ट्रेशन नंबर है, मेरी टीम मेंबर्स हैं, हम लोग रेगुलेटेड है, तो हम कभी भी गलत नहीं करेंगे जो कि हमारे पास बाद में कंटिजेंट लाइबिलिटी में कन्वर्ट हो जाए। तो रेगुलेटेड लोग और एक्सपीरियंस लोग बहुत ज़रूरी है कि यूट्यूब में भी किसको फॉलो कर रहे हो, एक 20-22 साल 25 साल का यंगस्टर को फॉलो कर रहे हो कि एक 35-40 साल के एक्सपीरियंस आदमी को फॉलो कर रहे हो, या उसको फॉलो कर रहे हो जो कि जेन्युइनली पढ़ाने में इंटरेस्टेड है, या उसको फॉलो कर रहे हो जो कि आपको एंटरटेनमेंट दे रहा है, या आपको आ, किसी और ब्रोकर के यहाँ अकाउंट खोलने में ले और कर रहा है। तो समझ रहे हैं, तो मैं किसके अगेंस्ट नहीं हूँ, बट जनरली मैं बोल रहा हूँ कि आपको माइंडफुल होना पड़ेगा कि सही कैटेगरी के लोग कौन हैं और गलत कैटेगरी के लोग कौन हैं, और अपना स्पेस पे सही वालों पे फोकस कीजिए तो आप बेटर एडुकेट हो पाएंगे। और देखिए एक और बात बोलता हूँ, एडुकेशन के लिए पैसा देना बहुत अच्छा होता है। मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस है कि जब भी मैं कोई पायरेटेड वीडियो या पायरेटेड बुक्स या फोटोकॉपी या आ, कोई कोर्स ले लिया जिसका फ्री में मिल गया, ये कभी भी उपजता नहीं है। अगर आप कुछ भी कर रहे हैं नॉलेज गेन, आप थोड़ा पैसा खर्चा करिए, थोड़ा पैसा दीजिए जिससे भी गेन कर रहे हैं, उससे क्या होगा, आपको उसका बेस्ट आपके अंदर में मिल जाएगा।
तीसरा, Trading और investing, ये भी डिफरेंशिएशन जानना बहुत जरूरी है। जो बंदा Trading करता है वो प्रॉफिट या लॉस बुक करने के लिए करता है, इसका मतलब एग्जिट उसको पहले पता है। जो बंदा investing कर रहा है वो बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहा है। जब हम बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं क्या हम एग्जिट के बारे में सोचते हैं? तो अगेन ये आप पे डिपेंड करता है सही गलत क्या है। अगर आप मार्केट में आए हैं एक्टिव रहने या ट्रेड करने, छोटा अवधि का प्रॉफिट लॉस करने, तब फिर आप क्योंकि लॉस कर रहे हैं तो आप उसको investing का पार्ट बना देंगे, ये गलत है। या मार्केट में आए आप investing करने और आप ब्रोकर का ऐप खोल के देख रहे हैं क्या भाव हुआ, क्या भाव हुआ, क्या भाव हुआ, ये नहीं करना है, ये नहीं करना है। अपना स्पेस, अपना बॉक्स को आइडेंटिफाई कीजिए, क्योंकि आपका जो बॉक्स है ना उसी के अंदर में आपका सोना पड़ा हुआ है। आप उसको अगर सही से नहीं आइडेंटिफाई करेंगे तो वो सोना कोई और ले जाएगा। तो investing वर्सेस Trading का डिफरेंस पता होना चाहिए। Trading हम जब करते हैं तो हम एग्जिट करने के लिए करते हैं, investing जब हम करते हैं तो हम कभी एग्जिट करने का नहीं सोचते हैं। हाँ, परिस्थितियां अगर बन जाए वैसी कि हमको एग्जिट करना पड़े तो हमको एग्जिट करना पड़ता है। Trading के भी बहुत सारे तरीके करने के, investing के भी बहुत सारे तरीके। Trading में आप इंट्राडे कर सकते हैं, स्विंग कर सकते हैं, मोमेंट कुछ भी कर सकते हैं। Investing के अंदर में आप वैल्यू कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ग्रोथ में कर सकते हैं, अर्ली स्टेज में कर सकते हैं, लेट स्टेज में कर सकते हैं। ये <laughs> क्लैरिटी नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी है और ये मैंने दे दिया है। Learn2Trade, Trading के लिए, Learn2Invest, investing के लिए मैंने दे दिया है। अब आपके ऊपर है कि आपको उससे सीखना है या आपको अभी भी स्ट्रगल करते रहना है। उसके बाद कैश वर्सेस डेरिवेटिव, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्पेशली अभी इन दिनों जहां पर समझ में आ गया कि डेरिवेटिव में बहुत ज़्यादा लोग पैसा खो रहे हैं, कैश में इंट्राडे में लोग पैसा खो रहे हैं, बट जनरली कैश में अगर कोई डिलीवरी बेस्ड काम करे ना तो पैसा खोने का संभावना कम है। अगेन, कितना समय है हमारे पास, कितना रिस्क एपिटाइट है, कितना मेंटल बैंडविड्थ है। अगर हमारे पास समय नहीं है, रिस्क एपिटाइट की कमी है और मेंटली हम इसमें इन्वॉल्व नहीं हो सकते हैं, तो आप कैसे डेरिवेटिव कर सकते हैं? डेरिवेटिव उन्हीं के लिए है जो फुल टाइम सोचते हैं इसके बारे में, फुल टाइम लगे हुए हैं, इसको एक इंपॉर्टेंट बिजनेस मानते हैं। अगर आप नहीं दे सकते समय तो कैश मार्केट है। कैश मार्केट का एडवांटेज क्या है कि वो आपको हर तरह का फ्लेक्सिबिलिटी देता है। आप इंट्राडे करना चाहते कर लो, आप चार दिन के लिए करना चाहते कर लो, आप चार महीने के लिए करना चाहते कर लो, आप चार हफ्तों के लिए करना चाहते कर लो, आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसा करना चाहते हैं। बट डेरिवेटिव्स अगर आप डेली नहीं कर रहे हैं, अगर रेगुलर नहीं है, अगर आप दिन का पाँच छः घंटा नहीं दे रहे हैं उसमें, तो फिर वो आपसे पैसा ले लेगा, because it's a zero sum game. Derivative is a zero sum game. Cash तो फिर भी जीरो सम गेम नहीं है, बिकॉज इकोनॉमी बढ़ रही है, कॉर्पोरेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, मार्केट कैप कंपनीज की बढ़ रही है, तो कैश में सबका वेल्थ क्रिएट हो सकता है। It's not a zero sum game, but derivatives definitely zero sum game है। मैं कमाऊंगा तो आप खोएंगे, आप कमाएंगे तो मैं खोऊंगा। Do you want to become part of an ecosystem which is zero sum game? No.
अगर हाँ है तो फिर फुल टाइम लगिए इसमें, पार्ट टाइम इसके अंदर में काम करके पैसा खोना ही है, कोई नहीं कमा सकता है। तो get out of derivative if you are a part time market participant. उसके बाद DIY versus tips. DIY का मतलब क्या हुआ? Do it yourself. Tips मतलब कोई बता दे, हाँ, जो कि 90% लोग यही करते हैं कि यार विवेक तू ही बता देना कौन सा शेयर लेना है, इतना दिमाग नहीं लगता है। अरे दिमाग तो लगाना पड़ेगा, अगर मेरा दिमाग से ही आप पैसा कमा लेंगे तो फिर मैं ही कमाऊंगा ना, फिर आप क्यों कमाएंगे। डीआईवाई का मतलब हो गया मैं दिन का आधा घंटा से एक घंटा मार्केट में स्टडी करने के लिए दे सकता हूँ। Typically end of the day research सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है डीआईवाई का। और टिप्स का मतलब हो गया मेरे पास समय ही नहीं है, मैं खीर सिर्फ इधर से यहाँ से वहां से टीवी से ट्विटर से टेलीग्राम से टिप ले रहा हूँ, टिप पे काम कर रहा हूँ। प्रॉब्लम क्या है, टिप को किसको दिया जाता है? आप खाना खाने कहीं जाते हैं, लास्ट में आप टिप छोड़ते हैं ना, आप वो हैं क्या? आप चाहते हैं लोग आपको टिप दें? नहीं, आप नहीं, क्योंकि आपने वैसा कोई सर्विस नहीं दिया है कि आपको टिप मिले। जो जनरली टिप लेता है वो पैसा खोता ही है, गारंटी है खोता ही है। तो सुनिए मत किसी का। अगर आप डीआईवाई हो सकते हैं तो डीआईवाई होइए और ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ जुड़िए जो आपको डीआईवाई बनाने के लिए स्टॉक आइडिया जनरेट करता है। डिफरेंस है, देखिए स्टॉक आइडिया और टिप में बहुत डिफरेंस है। स्टॉक आइडिया मतलब एक ऑटोमेटेड सिस्टम है जो अपने आप स्टॉक आइडिया जनरेट कर रहा है, जिसको आप कंज्यूम कर रहे हैं और डिसीजन आप अपने आधार पे ले रहे हैं। बट टिप तो क्या है, आप उसी के डिपेंडेंट है। जब बाजार गिरेगा तो फिर आपके पास एग्जिट करने के लिए वो फ्रेमवर्क नहीं होगा जो फ्रेमवर्क आपके पास होना चाहिए। तो ये भी ज़रूरी है। एक और पॉइंट जो कि जनरली लोग बहुत बड़ा मिस्टेक करते हैं कि अपना अकाउंट का लॉगिन पासवर्ड किसी और को दे देते हैं, बोलते हैं तू मेरे भी हाथ में ट्रेड कर। Account access versus advisory. Account access illegal है, अगर कहीं कुछ पैसा लग जाएगा तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे, सामने वाला आपको खो भी देगा पैसा तो आपके हाथ में नहीं है, चाहे वो ब्रोकर है, चाहे आपका नेबर है, चाहे आपका पड़ोसी है, देश कोई भी हो। एडवाइजरी मतलब सेबी का लाइसेंस लिया हुआ है, इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी लाइसेंस होता है, पीएमएस लाइसेंस होता है, एआईएफ लाइसेंस होता है, डिपेंडिंग करता है कि वे which category you belong to. आप केवल और केवल सेबी रजिस्टर्ड लोगों के साथ ही काम कीजिए और वो वेरीफाई हो सकता है। आप अब किसी से साथ भी काम करो, उससे पूछे तुम्हारा सेबी रजिस्ट्रेशन बताओ, तो या तो वो आर ए होगा या आई ए होगा या पीएमएस होगा इत्यादि। तो सेबी रजिस्ट्रेशन के बिना हमको एकदम भी अपना अकाउंट, हमारा अकाउंट, हमारा पासवर्ड, हमारा पैसा हम किसी और को कैसे दे सकते हैं? It's like handing over your daughter to someone assuming that the person will take care of her. मत करिए, it can be very counter productive. और, uh, लास्ट पॉइंट <laughs> जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी। ये बहुत ज़रूरी है हमको समझना कि हमारा एक्सपेक्टेशन कुछ और हो सकता है मार्केट से, राइट, जो कि कुछ भी हो सकता है, हम हंड्रेड परसेंट रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं हर हफ्ता, बट एक्सपेक्टेशन के लिए जो काम करना है, अगर हम वो काम नहीं करेंगे तो रियलिटी कुछ और होगी और फिर आप डिसअपॉइंट हो जाएंगे। और टिपिकली क्या होता है कि डिसअपॉइंटमेंट में आप ब्लेम चालू कर देते हैं कि ये नहीं बना बिकॉज मार्केट ऐसा है, लोग ऐसे हैं, बेकार है, चोर है, मार्केट में सब क्रुक है। ये सब बातें हमारे माइंड में आने चालू हो जाएगी। तो have a clear cut expectation for yourself from market, ताकि आप उस एक्सपेक्टेशन के आधार पे अपना स्ट्रेट लाइन करियर ड्रॉ कर सके। अगर आपका है एक्सपेक्टेशन है कि आपको, अ, महीने का दस परसेंट रिटर्न चाहिए तो आपको फुल टाइम बनना पड़ेगा, आपको रिस्क ज़्यादा लेना पड़ेगा। अगर आपका एक्सपेक्टेशन है कि मुझे साल का पंद्रह परसेंट सी ए जी आर मिल जाए, मैं खुश हूँ, तब आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको मार्केट को रोज़ देखना है। आप हफ्ते में एक बार भी देखोगे, महीने में दो बार भी देखोगे तो भी काम चल जाएगा। तो what is the right expectation and what should be done to meet that expectation and whether the expectation is meeting the reality, ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो सही गलत का डिफ्रेंशिएशन बहुत ज़रूरी है लाइफ में। हमारे रिलेशनशिप्स में भी हमने देखा है, हमारे हर एक्ट के अंदर में हमने देखा है कि जिसको ये पता है ना कि मेरे लिए सही क्या है, मेरे लिए गलत क्या है, वो अपना पाथ को बहुत अच्छे से डिज़ाइन कर लेता है। जिसको ये नहीं पता होता है और जो रैंडमली बिन पौंदे का लोटा बन रखा है, कभी इधर कभी उधर, कोई इधर से मार दे रहा है, कोई उधर से मार रखा है, उसकी हालत बहुत ख़राब होती है। एंड आई सिंसियरली बिलीव कि आप मेरे साथ जुड़े तो आपकी हालत ख़राब नहीं होनी चाहिए। You should have total control in whatever you are doing. पैसे बने नहीं बने वो सेकेंडरी है, पर एटलीस्ट अंदर में कॉन्फिडेंस आना चाहिए कि जो मैंने किया अपने हिसाब से किया है, अपने कॉन्फिडेंस से किया है। मुझे और लर्निंग चाहिए मैं लूँगा, बट किसी और पे मैं ब्लेम कभी नहीं करूँगा। I hope, uh, this was useful और आप ये वीडियो शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ, बिकॉज एक बातें हैं कुछ ऐसी जो नॉर्मल सिचुएशन में हम नहीं करते हैं, बट, uh, क्योंकि मैं, uh, बुक्स पढ़ता हूँ, मैं भगवत गीता जी को पढ़ रहा हूँ, मुझे रियलाइज़ हो रहा है कि अल्टीमेटली सही और गलत का ज्ञान और उसका डिफ्रेंशिएशन वही हमको सही पाथ पे लेके जाता है। I hope, uh, it was useful और आप शेयर करेंगे। थैंक यू सो मच। अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।